तमिलनाडू के मुख्यमंतरी M.K. स्टालिन के बेटे उध्याय निधी स्टालिन द्वारा सनातन धरम को लेकर दिये गए विवादित पयान को लेकर हरियाना के ग्रीमंतरी अनिलविज ने कहा कि सनातन धरम चीर कालीन है जो कल भी था और कल भी रहेगा उन्होंने विपक्षिय पार्टियों को भी नसीहत दी कि आइनडी आईये की नेता भी ये अपना पक्षित चुन ले वे बताएं कि वो स्टालिन की विचारधारा के साथ है या सच्चाई के साथ है विज ने सपष्ट करते हुए कहा कि सनातन धरम का अर्थ होता है चीर कालीन यानि जो आज भी है कल भी था और कल भी रहेगा और क्या कुछ कहा अनिल विज ने सुनवाते हैं आपको मुख्य मंत्री एमके स्टालिन के बेटे उदा निदी स्टालिन जो कि खुद भी एक समिधानिक पदपर हैं मंत्री हैं उन्होंने सनातन धरम के खिलाप बहुत ही ज़्यदा विवादित ब्यान दिया है उनको शैद अल्प ग्यान है उनको मालूम नहीं कि सनातन वो होता है जो आज भी है कल भी था और कल भी रहेगा सनातन चिरकालिक होता है महाबारत के युद में युद शुरू होने से पहले श्री क्रिशन ने सब राजाओं को मुका दिया था कि वह अपना अपना पक्ष चुन ले जो कोरों के साथ जाना चाहते हैं वो कोरों के साथ चले जाएं और जो पानों के साथ जाना चाहते हैं वो पानों के साथ जाएं उसी पर का अब जो रानीतिक अगला महाबारत होने जा रहा है उससे पहले पहले i.in.d.i.a के सबी निताओं को भी अपना पक्ष चुनना है उनको बताना है कि वो स्टालिन की विचारधारा के साथ है जा सच्चाई के साथ है के इंदर सरकार त्वारा एक राष्ट्र एक चुनाव प्रस्ताव लाने को लेकर विज ने इसकी तारीफ करते हुए कहा कि क्या होगा ये नहीं कहा जा सकता सिर्फ कयास ही लगाए जा रहे है लेकिन अगर ऐसा हो जाता है तो बहुत सारा सरकारी खर्चा बच्चता है इसके अतरिक जो सारा साल कोर्ट आफ कंडक्ट लगा रहता है उससे सारा साल विकास कारे रुके रहते हैं उन कार्यों में गती आएगी देश और ज्यादा गती से आगे बढ़ेगा उन कामों में गती आएगी देश और ज्यादा गती से आगे बढ़ेगा और उन्नीस सो दो हजार संतालिस तक जो विक्सित भारत बनाने का सपना है वो और जल्दी साकार हो जी ट्वेंटी सम्मेलन होने वाला है इसको लेकर कुछ विदेशी महमान भी देश में आने शुरू हो गए है इसको लेकर विज ने कहा कि आने वाले अतितियों को पूरी सुरक्षा दी जा रही है उनको बहुत ही अच्छा अतिति सतकार दिया जाएगा केंदर सरकार द्वारा स्पेशल सत्र बुलाया जा रहा है विपक्ष द्वारा स्पेशल सत्र बुलाने पर सवाल उठाने पर विज ने विपक्षी पार्टियों को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि इनका तो लगता है बुद्धी का दिवाला पिट गया एक और जहां lockdown लगा है तो उसमें सत्र कैसे बुलाया जा सकता है विज ने कहा कि ये special सत्र पहली बार नहीं बुलाया जा रहा है पहले भी कई बार बुलाया गया है नहीं बुलाया जा रहा है ये बताए ना क्या आज पहली बार हो रहा है कि special session बुलाया जाता है और ये प्रजात हंत्र कि जो बहुत अच्छी प्रहंप्राशे है कि उनको uneans Kemal माद्धियम से जारी ना करके और session बुलाया जाता है और ये प्रदात अंत्र में सारे मुद्धे चर्चा के बाद ही पास होते हैं असपास से जुड़े ऐसे ही अपडेट्स पानी के लिए देखते रहें अंबाला ब्रेकिंग न्यूस हमें फीजबुक पर लाइक करें यूटूब पर सब्सक्राइब करें और अपने अमाला ब्रेकिंग न्यूस जाउनलोच करें